बिसमे लाइरवाने रहें असलाम लेकॉम students of class 3 Today is lecture 19 of mathematics and the topic is addition Okay, students addition के कुछ questions हम लोगोंने last lecture में किये थे इससे आगे further questions हम मजीद आज के lecture में करेंगे Okay, students last के lecture में मैंने आपको decimal values, decimal like rupees और पैसा को मैंने लिखना बताया था कि जब point आजाएगा तो हम addition को कैसे लिखेंगे ठीक है First of all, page number 133 part number I इसकी addition कर लेते हैं अब हमारे पास rupees में कितनी values आ रहे हैं 1, 2 and 3 ठीक है, आपको मैंने बताया था जो points से पहले value होगी वो रुपीज में होगी जो point के बाद value होगी वो पैसा में होगी point से पहले value रुपीज में point के बाद value पैसा में similarly point से पहले वाली value रुपीज में है point के बाद वाली value पैसा में है ओके, सबसे पहले हम यहां से एडिशन करना स्टार्ट करते हैं, 5 प्लस 5, that is equal to 10, 5 प्लस 5, 10, 0 हम लिख देंगे यहां पर, और 1 as a carry forward हो जाएगा, ओके, now, 1 प्लस 1, that is equal to 2, 2 प्लस 8, 10, यही 10 बन गया, 0 को हमने यहां लिख दिया, 1 as a carry forward चला गया, point है, point हम must यहां पर लगाएंगे, अब इस point से क्या हो गई, हमारे पास separation होगी, rupees की और पैसा की separation होगी, point से पहले वाली value क्या होती है वो, rupees में होती है, point के बाद वाली value पैसा में होती है, now, carry को भी add करेंगे, 1 plus 5 plus 6 plus 4 5 plus 1 that is 6 6 plus 6 12 12 plus 4 12 13 14 15 16 हमारे पास क्या value बन रही है 16 6 को यहां लिख दिया और 1 as a carry forward चला गया okay now 2 plus 1 plus 1 that is equal to 4 यहीं 46.00 यहीं हमारे पास आंसर क्या है rupees 46.00 point से पहले वाली value किसमे है rupees में point के बाद वाली पैसा में part नमर जे है इसको देख लेते हैं इसमें हमें कहीं पे भी rupees नहीं नजर आरा because हमारे पास यहां पे क्या unit है पैसा ठीक है यहीं 80 पैसा only 60 पैसा only 10 पैसा only 0 plus 0 plus 0 that is 0 P as it is लगा दिया P stands for 8 plus 6 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 14 plus 1 15 तुम्हारे पास आंसर किसमें आ गया पैसे में आया और 150 पैसे हमारे पास आंसर आया ओके Now next question देखते हैं Okay students Next K part है Page number 130 अभी तक हम addition को ही continue कर रहे हैं Okay 0 plus 5 plus 0 Students हमारे पास यहां question पैसे में आपने यूनिट का ख्याल रखना है हमने सबसे पहले हमने P को हमने as it is लिख देना है ठीक है इस दीज का खास तोर पर दिहान रखना है 0 plus 5 plus 0 that is equal to 5 7 plus 1 that is equal to 8 Okay 7 plus 1 क्या होता है 8 8 plus 4 8, 9, 10, 11, 12 Okay हमारे पास यहां answer किस में आया पैसे में आया ठीक है हमारे पास यहां पर रुपीज की कोई information नहीं गिवन यहां पर सिर्फ पैसे की बात हो रही है Okay 70 पैसे plus 15 पैसे plus 40 पैसे that is equal to 125 पैसे Okay Now L पार्ट आजाता है 5 पैसे plus 90 पैसे plus 35 पैसे First of all unit देखेंगे P है as it is P हमने लिख दिया Now 5 plus 5 सबसे पहले हम इन तीनों की addition करेंगे 5 plus 5 that is equal to 10 1 carry यह form बनती है 0 as it is लिख दिया और left पे 1 as a carry forward चला गया 9 plus 1 that is equal to 10 10 plus 3 13 यानि आंसर हमारे पास क्या है 130 पैसे Okay Now students इसका एक पार्ट M है M पार्ट को भी देख लेते हैं 20 पैसे Okay 45 पैसे और 60 पैसे ठीक है इसकी हम addition करेंगे Okay कोसन है हमारे पास 20 पैसे 45 पैसे और 60 पैसे सबसे पहले हम क्या करेंगे जो हमारे पास unit P डिलावा है उसको हम as it is लिख देंगे ठीक है यह P मैंने as it is लिख दिया P stands for पैसे Okay Now 0 plus 5 and 5 plus 0 that is equal to 5 Okay Now 4 plus 2 that is 6 6 plus 6 that is equal to 12 तुम्हारे पास answer क्या हो गया 125 पैसे ठीक है students units का हमेशा ख्याल रखना है जो unit होगा P यहाँ पे लिखावा है हमने answer में भी P must लिखना है sign को देखना है जो sign होगा हमने उसके according process करना है plus है तो हमने addition करनी है minus होता है तो हम subtraction करेंगे students addition के questions हम लोगोंने आज़े लेक्टर में complete कर दिये है similarly subtraction के question rupees और पैसे के हम लोग next lecture में करेंगे okay thank you